उन्नीस साल की अंकिता की हत्या के केस में BJP नेता का बेटा गिरफ्तार, कई सबूत हुए बरामद और इससे जुड़ी सारी डिटेल्स हमारी इस वीडियो में। ऋषिकेश कई बार सुर्खियों में आया है, कभी श्रद्धा की वजह से तो कभी प्राकृतिक आपदाओं की वजह से, पर अभी एक ऐसे केस के साथ सुर्खियों में आया है जिसने पूरे देश में रोष भर दिया है। उन्नीस साल की अंकिता एक रिजॉर्ट में रिसेप्शनिस्ट के तौर पर काम किया करती थी और उसकी हत्या के केस में कई खुलासे किए गए हैं जिसने सबको चौंका दिया। इस हत्या का मुख्य आरोपी रिजॉर्ट का मालिक और BJP नेता का बेटा है जिसका नाम पुलकित आर्य है। इसी के साथ बाकी दो आरोपियों की पहचान अंकित गुप्ता और सौरभ भास्कर के नाम से हुई है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग आर्या अंकिता को प्रोस्टिट्यूशन में जाने के लिए फोर्स किया करता था और अक्सर सेक्सुअल एडवांसेस भी किया करता था, जिससे अंकिता ने इनकार कर दिया था। फिर अठारह सितंबर को अंकिता, पुलकित, अंकित और सौरभ ऋषिकेश गए थे। इसी दौरान पुलकित और अंकिता की लड़ाई हो गई थी, जब अंकिता ने गुस्से में पुलकित का फोन नदी में फेंक दिया और फिर पुलकित ने अंकिता को नदी में धक्का दे दिया। इसके बाद तीनों आरोपी फरार हो गए और उन्होंने कहानी बुनना शुरू कर दिया। वो वापस रिजॉर्ट आए, रोज की तरह काम किया और फिर हरिद्वार के लिए निकल गए। वहां पहुंचकर पुलकित ने रिजॉर्ट में फोन किया और कहा कि वो अंकिता से बात करना चाहता है और एक्टिंग शुरू कर दी। फिर पुलिस में अंकिता की मिसिंग कंप्लेंट फाइल की गई और इसके बाद अंकिता की बॉडी भी मिल गई। पुलिस को सबूत के तौर पर कई कॉल रिकॉर्डिंग्स भी मिली है। रिजॉर्ट को डिमोलिश कर दिया गया है। लोग विरोध में सड़कों पर आ गए हैं और न्याय की मांग कर रहे हैं। आरोपी ने गिरफ्तार होने के बाद कई आरोपों को स्वीकारा भी है और पुलिस फिलहाल जांच कर रही है। आप इस केस के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर।